आज हमारे किचन में बने हैं चटपटे तीखे Khaman और सादे वाइट वाले। इसको मैं कर रही हूँ चटनी और टमाटर सॉस के साथ सर्व। तो देखिए ये वाइट वाले हैं, बहुत ही टेस्टी, सॉफ्ट और दानेदार बने हैं। और ये है तीखे चटपटे मसालेदार khaman dhokale, ये भी एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले दानेदार Khaman बने हैं। तो चलिए ये कैसे बने हैं जानते हैं। तो हमने ले ली है खट्टे दही की छाछ, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा छाछ पहले ले लेंगे, फिर दो मीडियम कटोरी हम Rava लेंगे और दो कटोरी रवे में दो थाली Khaman बन जाएंगे। तो दोनों ही डाल देते हैं। पहले हमने थोड़ी ही छाछ ली है, फिर हमें ज़रूरत लगेगी तो और लेंगे। तो चलिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमें थोड़ी छाछ की ज़रूरत है तो चलिए ले लेते हैं और छाछ डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अगर हल्की खट्टी छाछ होएगी ना तो आपके Khaman में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो हमेशा छाछ लीजिए, हल्की खट्टी लीजिए। दो मिनट का रेस्ट दे दिया हमने, तो सूजी ने हमारा छाछ पी लिया है। तो अभी हमें हल्का सा पानी डालना पड़ेगा, तो हल्का सा हम पानी डाल देंगे अभी। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस वीडियो में हम आपको दो तरह के Khaman बता रहे हैं, एक चटपटे मसालेदार और एक सादे वाले। तो देखिए ऐसा गोल हमें चाहिए, ना तो जाड़ा चाहिए ना पतला चाहिए। तो अभी हम रख देंगे कढ़ाई और कढ़ाई में पानी डाल देंगे, एक जाली रख देंगे। और ऐसे स्टैंड नहीं रख सकते तो ऐसी कोई कढ़ाई लीजिए कि नीचे पानी डाले और बीच में थाली अटक जाए, ऊपर भी जगह हो और नीचे भी जगह हो और कढ़ाई के ऊपर ढक्कन भी परफेक्ट हो। थाली में चारों तरफ अच्छे से तेल लगा लीजिए। तब तक हमारी कढ़ाई उधर अच्छे से गर्म हो चुकी है और थाली भी हमने गर्म होने के लिए रख दी है। स्वाद अनुसार नमक और एक थाली में एक चुटकी मीठा सोडा और अच्छे से मिक्स करके, मीठे सोडे की जगह आप इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपने इनो नहीं लाया है तो मीठा सोडा डाल सकते हैं। तो देखिए हमने इनो नहीं लाया था तो मीठा सोडा डाले हैं। एक थाली में एक चुटकी सोडा डाल के आधा चम्मच तेल डाल के अच्छे से मिक्स करके फटाफट उसको थाली में कर देंगे ट्रांसफ़र। तो घोल हमारा थाली में चला गया है। अभी तेज़ आंच पे हम इसको पंद्रह मिनट रखेंगे और पंद्रह मिनट के बाद देखेंगे तो हमारे khaman dhokale बन के तैयार हो चुके हैं। ऐसे चाकू डाल के देखेंगे, अगर चिपकेगा तो नहीं तैयार हुए, नहीं चिपकेगा तो तैयार हो चुके हैं। दोनों ही थाली तैयार हो चुकी है, देख सकते हैं।
एक थाली हम सादा बनाएंगे, एक थाली हम तड़के वाली बनाएंगे। दोनों ही तड़के वाली रहेगी, एक मसालेदार रहेगी, एक सादा रहेगी। तो चलिए अभी हम इसको काट लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। थाली थोड़ा ठंडा होने के बाद कटिंग करिए, नहीं तो कटिंग बराबर नहीं होएगी। हमारी थाली हल्की सी ठंडी हो जाएगी तभी कीजिए, गरम गरम कटिंग नहीं कीजिए। तो देखिए एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट Khaman बने हैं। तो चलिए इसको दे देंगे अभी तड़का। एक कटोरी में ले लेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, स्वाद अनुसार नमक, मिर्ची आप कितना तीखा खाना चाहते हैं उसके हिसाब से लीजिए। पानी डाल के अच्छा सा घोल बना लेंगे। और अभी हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो चार पांच हरी मिर्ची डाल दीजिए, एक छोटी कटोरी दालिया, छोटी कटोरी सिंगदाना और धनिया डालेंगे और ऊपर से हम डालेंगे अदरक। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट Khaman बने हैं, मसालेदार और सादे। अभी हम थोड़ा सा अदरक डालेंगे और अदरक डालने के बाद हल्का सा पानी डाल देंगे। और पानी डालने के बाद अगर जब पीसेंगे ना तो आपको ज़रूरत लगेगी पानी की, तो पानी डाल दीजिए, स्वाद अनुसार नमक। और बारीक सा पीसिएगा, जब पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो और डाल दीजिएगा। तो चलिए अभी हम कढ़ाई में ले लेते हैं एक बड़ा चम्मच तेल और राई का तड़का लगा रहे हैं। तो राई तड़क चुकी है, अभी जाएगा कड़ी पत्ता। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अभी हमारा मसाले का घोल जाएगा, घोल को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। जब हमारे मसाले पक जाए और पानी थोड़ा कम हो जाए, तेल दिखने लगे, तभी हमें डालने हैं हमारे khaman dhokale. तो चलिए अच्छे से हमारा मसाला पक चुका है, अभी हम डालेंगे हमारे ढोकले या Khaman और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी और Khaman बने हैं। ऊपर से हम डालेंगे धनिया। अच्छे से मिक्स करने के बाद आँच हमें हल्की मीडियम ही रखनी है। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं हमारे khaman dhokale के ऊपर पूरा मसाला लग चुका है और ये सॉफ्ट सॉफ्ट Khaman अभी धनिया डाल के खाने के लिए तैयार है। तो चलिए इसको तो तड़का लग चुका है एक थाली को, अभी दूसरी की बारी। एक बड़ा चम्मच तेल ले लेंगे, राई का तड़का लगाएंगे। khaman dhokale में राई का तड़का ही अच्छा लगता है। और लंबी लंबी मिर्ची काट के डालिए। ये हम बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हमने एक ही मिर्ची काटी है, ऊपर से कड़ी पत्ता। अगर आप चाहते हैं तो इसमें ज़्यादा मिर्ची भी लंबा लंबा काट के डाल सकते हैं। तो चलिए हमारा तड़का तैयार हो चुका है। अभी ये थाली के अंदर सीधा और इस तड़के को चारों तरफ पूरी तरह फैला देंगे। देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट Khaman बनाए हमने दो तरह के।
वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अभी हम इसको कटिंग कर लेते हैं। Khaman की थाली बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। तो देखिए, थाली गरम गरम रहेगी तब आप उसकी कटिंग नहीं करेंगे। Khaman की ठंडा होने के बाद ही कीजिएगा, नहीं तो कटिंग बराबर नहीं होएगी। तो एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले Khaman बने हैं। इसको हम चटनी और टमाटर सॉस के साथ।